नमस्कार, स्वागत है आपका tc boutique में। इस video में हम सूट की आपको बताएंगे, अगर मान लीजिए किसी की कंधी उतर जाती हैं तो इस video को देखेगा तो वो बिल्कुल ही उसकी सूट की कंधी नहीं उतरेंगी। इसमें हम कटिंग बताएंगे बहुत इजी तरीके से, क्योंकि बड़ा सूट है ये और मैं आपको बहुत इजी तरीके से बताऊंगा किस तरीके से इसकी कटिंग करना है। और कंधी वगैरह उतरती हैं तो वो भी नहीं उतरेंगी। तो जैसे कि देखिए यहाँ पर हमने डबल कपड़ा है, ये इसको हमने फोल्ड कर लिया इस तरीके से। अब देखिए इसका जो सीना है वो अगर फिटिंग में अगर हम नापेंगे तो इसका सीना है उनतालीस, ओके। लेकिन ये काफ़ी लूज है, कुर्ती जो है ये काफ़ी लूज है, लेकिन ये जो है इसमें लूजिंग भी अलग से छोड़ी जाती है। तो ये टोटल जो सूट की नाप ली है वो है साढ़े इक्कीस, यानी कि इक्कीस दूना बयालीस, यानी कि तैंतालीस, यानी कि चार इंच की लूजिंग है। तो अगर इसका हमको आर्मोर रखना हो तो हम इसका कितना रखेंगे? तो देखिए अगर किसी का जो बैक का गला और जो है सामने का गला वो साढ़े पाँच साढ़े पाँच है, पीछे का भी इतना ही है, सामने का भी तैयार साढ़े पाँच इंच लंबाई में है, तो आपकी जो कंधी हैं वो नहीं उतरेंगी, कंधी नहीं उतरेंगी। तो जो तीरा है वो आपने जितना नापा हो, यानी कि पंद्रह नापा हो या फिर जो है साढ़े चौदह नापा हो, जितना भी नापा हो उतना आप रख सकते हैं। अब इससे ज़्यादा अगर तीरा रखेंगे, मतलब सोलह रखेंगे या फिर साढ़े पंद्रह रखेंगे, सोलह रखेंगे, तो तीरा तो लटक जाएगा लेकिन कंधी फिर भी नहीं उतरेंगी, क्योंकि हाला और गला वगैरह छोटा है। लेकिन अगर किसी का गला मान लीजिए पीछे का साढ़े सात इंच का है, सामने का छः इंच का है, तो थोड़ा सा बड़ा में मतलब बड़ा हो जाता है। तो जैसे ही अगर बड़ा गला होगा वो ऐसे करके फैल जाएगा। तो उसमें आप क्या-क्या कर सकते हैं, देखिए पहली चीज़ क्या होती है कि आपको तीरा सबसे पहले कम रखना होता है। अगर किसी का मान लीजिए आपने बॉडी के नाप पे से आपने फिक्स तीरा मतलब चढ़ा के बिल्कुल रखा हो, लटका हुआ नहीं, बिल्कुल चढ़ा के ऊपर चौदह रखा हो किसी का तीरा, तो आपको उसको तेरह रखना होगा, एक इंची कम रखना होगा अगर गला आपका बड़ा है तो। जितना बड़ा गला होता चला जाएगा उतनी ही हमारी जो तीरा है ये, ये छोटा होता कम होता चला जाएगा। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा, तो हमारी कंधी उतर जाएंगी। पहली चीज़ तो ये होती है, हमको तीरा कम रख देना होता है। दूसरी चीज़ क्या होती है कि हमको क्या करना होता है कि जो चौड़ाई है गले की, अब वैसे आप अगर चौड़ाई छः इंच रख रहे हैं चौड़ा, या फिर साढ़े पाँच रख रहे हैं, तो ऊपर की जो साइड है वो हमको थोड़ी सी कम कर देनी होती है, ऊपर की साइड। तो गला जो है वो आपका ऐसे करके नहीं होगा, फैले फैलेगा नहीं, इस तरीके से राउंड में हल्का सा रहेगा अंदर के लिए, अंदर के लिए ऐसा कर, मतलब ऐसा करके ऐसा करके अंदर के लिए थोड़ा सा रहेगा। दूसरी चीज़ ये होती है तीसरी चीज़ क्या है, जितना भी अगर आपको तीरा छोटा कम करेंगे उतना आर्मोर की जो लंबाई है, अब वैसे आप मान लीजिए साढ़े सात रखने को थे तो आपको अगर आपने तीरा थोड़ा सा कम कर दिया तो आपको सात रखना है, और तीरा कम करा है तो साढ़े छः रखना है। क्योंकि इसका मतलब ये नहीं आपका आर्मोर कम हो जाएगा, ऐसा नहीं है। अब देखिए मैं आपको एक मिनट दिखाता हूँ। तो देखिए ऐसा करके मान लीजिए आपका सात इंच आ रहा था, जब आप यहाँ पर रखेंगे इसको इंची टेप को तो देखिए ये बढ़ गया। इसको अगर ऊपर से लेंगे तो साढ़े सात हो गया ये, तो यानी कि ये जो है ये भी आपका बढ़ जाएगा। ये बढ़ेगा तब भी आपकी कंधी उतरेगी। तो आपको फिर इतना नहीं रखना है। अगर आपका हाला, अगर आपका मान लीजिए तीरा कम कर रहे हैं तो आपको इसके साथ में आपका आर्मोर भी कम करना होगा। जैसे कि सात रखने को थे तो आपको साढ़े छः रखना होगा, तो साढ़े छः रखेंगे तो बिल्कुल ही सही आएगा। अब हम इसकी कटिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो साढ़े छः यहाँ पर हमने तीरा रखा और एक इंच कम करके, और यहाँ पर जो है यहाँ पर हम भी हम साढ़े छः रख रहे हैं। उसके बाद हमको इसको निशान लगा लेना है इस तरीके से। अब देखिए हमारी कंधी कितनी आएगी, साढ़े पाँच इंच चौड़ाई रखेंगे तो भी हमारी देखिए कंधी आ रही बिल्कुल सही आ रही है। यहाँ से अगर हम नापेंगे, यहाँ से नापेंगे साढ़े तीन आ रही है, तो बनने के बाद तीन इंच की कंधी रह जाएगी चौड़ाई में, बिल्कुल ही सही आएगी। और इसके बाद जो है जैसा कि इसका साढ़े इक्कीस चेस्ट है, तैंतालीस के आधे करेंगे साढ़े इक्कीस और साढ़े इक्कीस के आधे करेंगे पौने ग्यारह, तो पौने ग्यारह हमको यहाँ पर रख देना है। उसके बाद ये रही गुलाई, ये सामने की गुलाई है। अब हम बैक की गुलाई काट, क्योंकि दोनों पल्ले हमारे रखे हैं ना, तो दोनों एक साथ कटेंगे। तो पहले हमको बैक का काटना होता है, उसके बाद सामना काटना है, क्योंकि दोनों पल्ले रखे अगर सामना ही काट देंगे तो बैक सामने बैक नहीं रहेगी, फिर सामना ही रहेगा, तो वो पीछे टाइट हो जाएगा। तो इसलिए हमको क्या करना है, यहाँ से बैक का हिस्सा काटना है, उसके बाद बाद में हम सामना काटेंगे। तो ये काम हमारा इतना हो गया। उसके बाद जो है यहाँ से हम नापेंगे, सात इंच पे कमर बनाएंगे। कमर देखिए इसकी इक्कीस है, ये सीधी सीधी है और लूज है काफ़ी कुर्ती, मतलब घर में पहनने के लिए है। आप अपने हिसाब से जितनी भी फिटिंग चाहिए आप अपने हिसाब से उसको रख सकते हैं। बाकी यहाँ से हिप का निशान साढ़े सात पे, हिप है इसकी चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, यानी कि बाईस दूना चवालीस, यानी कि बारह, बारह चौक अड़तालीस, काफ़ी लूज है ये। तो यहाँ पर ये हमने रख दिया। अब जो है इसको ये हमने निशान लगा दिया। अब जैसे कि ऊपर से नापते हैं, इसकी लंबाई जो है वो है उनतालीस और इसमें आधा इंच कंधे का मार्जिन, तो यहाँ पर साढ़े उनतालीस का निशान लगा लेते हैं। अब देखिए इसका जो घेर है वो हम रख रहे हैं तेईस, आपका जितना हो आप उस हिसाब से अपना रख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है इसका तेईस है, तो इस तरीके से हम इसको मिला देते हैं। बाकी का फोल्डिंग के लिए अब हमको क्या करना है, अपना सामना एक हिस्सा निकाल लेना है। अब देखिए सामने का हमको आर्मोर काट लेना है। ये देखिए हमने सामने का आर्मोर काट लिया। अब हम काटेंगे अपनी बाजू। बाजू का अब आपको आर्मोर देखिए किस तरीके से रखना है। आपको यहाँ से इसको नाप लेना है, सिंपल सा इसको नाप लेना है, जितना भी ये हो उससे आधा इंच आपको उसको बढ़ती काट देना है बाजू वाले आर्मोर को। तो देखिए यहाँ पर पौने दस आ रहा है, तो आधा इंच हमारा कंधी में दब जाएगा, तो सवा नौ रह जाएगा। तो सवा नौ ये हो गया। उसके बाद ये रही बैक, तो या ये यहाँ से कुटका है, तो सवा नौ हमको यहाँ से रख देना है और यहाँ पर इस तरीके से हमको इसको रखना है। तो देखिए कितना आ रहा है हमारा, साढ़े अठारह, तो आधा इंच का इसका मार्जिन चला जाएगा, तो बचेगा अठारह। तो हमको रखना है साढ़े अठारह ही, यानी कि सवा नौ इंच ऐसे आना चाहिए गुलाई में। तो अब हम इसको काटते हैं बाजू को। तो देखिए जैसे कि ये डबल कपड़ा है और अब यहाँ से हम लगाएंगे निशान अपना। और बाजू कितनी है इसकी, छः इंच लंबाई, हाफ है ना, और इसमें आधा इंच का ऊपर का मार्जिन, तो साढ़े छः हमको यहाँ पर रख देना है। अंदर फोल्डिंग के लिए हम एक इंच डेढ़ एक इंच फोल्ड करेंगे तो डेढ़ इंच छोड़े दे रहे हैं। उसके बाद हमको लाइनिंग कर लेना है। अब यहाँ से हम गुलाई देंगे तो देखिए और थोड़ी सी गुलाई यहाँ पर देंगे, ये रहा। और यहाँ से अब नापते हैं, ये देखिए ये हमारा आर्मोर है सवा नौ, यानी कि साढ़े अठारह। तो यहाँ से देखिए इतना आ रहा हमारा सवा आठ लगभग हमको रखना है। अब ये आर्मोर बिल्कुल ही सही है। तो यहाँ पर सवा आठ यहाँ पर रख दिया। और बाकी इसकी मोरी जो है वो तेरह है, बाकी का मार्जिन, और इसका मार्जिन हमको छोड़ देना है। तो अब इसको हम काट लेते हैं ताल को। तो ये हमारी फाइनली बाजू कट गई। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसको काट सकते हैं। अब किसी दिन नॉर्मल सूट मैं आपको दिखाऊंगा, जो नॉर्मल होता है ना, छत्तीस चेस्ट, चौंतीस चेस्ट और बत्तीस चेस्ट, इसकी भी कटिंग जल्द ले आऊँगा ताकि आपके और डिटेल में अच्छे से समझ में आ जाए। तो जिन लोगों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब कर रखा जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें आल पे।